Hello aspirant welcome to my study vlog so सबसे पहले हम लोग यहाँ करने वाले हैं plan so plan your day तो हम प्लान में सबसे पहले देखेंगे कि हम क्या क्या चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं। हमें क्या क्या चीज़ें आज के लिए प्रिपेयर करना है, हमें आज ये चीज़ लर्न करनी है। तो वही चीज़ हम यहाँ पे नोट डाउन करेंगे और अपने सारे के सारे टास्क यहाँ पे लिखेंगे कि जो जो हमें फुल डे करना है वो हम करेंगे। नेक्स्ट स्टडी टाइम टेबल जिसे हम कह सकते हैं। एंड तो स्टडी टाइम टेबल में आप जो सब्जेक्ट भी पढ़ना चाह रहे हो, कैसा आपका सोर्स है मतलब नोट्स से पढ़ोगे या वीडियोस देख के या बुक्स कौन सी आप यूज़ करने वाले हो, इसको करने के लिए आपको ज़्यादा टाइम तो नहीं, बस चार से पाँच मिनट ही लगता होगा, उससे ज़्यादा तो नहीं लगेगा। तो ये भी आप इंक्लूड कर सकते हो अपने डेली में। एंड जैसे कि करंट अफेयर डेली मॉर्निंग में कर लेना चाहिए कंप्लीट आपको। तो उससे रिलेटेड जैसे कि किस तरीके का एग्ज़ाम आप दे रहे हो, उसमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो आप उस तरीके का क्विज़ वगैरह दे सकते हो। एंड नोट्स रीडिंग हो गया, ठीक है? तो आप जो सब्जेक्ट आप प्रेफर करते हो वो हो गया। नेक्स्ट जैसे कि मेरा कोर जो है, ज़्यादा मतलब आप का ये मैंडेटरी अगर कोई सब्जेक्ट है तो उसको आप उठा लिया, है ना? ऑप्शनल सब्जेक्ट जो होते हैं आपके, जो आपके आने ही आने होते हैं एग्ज़ाम में, जैसे साइंस है मेरा तो साइंस कर लिया, उससे रिलेटेड कुछ पी वाई क्यूज़ लगा लिए, जो इस एग्ज़ाम की भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो पी वाई क्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और उनका बहुत बड़ा रोल होता है मतलब आपकी पढ़ाई में। एंड कहाँ से आप करोगे, कोई बुक वगैरह है या कहीं और ऑनलाइन सोर्स है आपका, क्वेश्चंस वगैरह हो गए ना, ये क्विजेस वगैरह हो गए, तो इस तरीके से आप सबसे पहले स्टार्ट करो। एंड उसके बाद आप सारी की सारी चीज़ें अपने साथ अरेंज करके उसको रखो। जब चीज़ें आपके पास सारी की सारे अवेलेबल रहेंगी तो आपको इधर उधर जाना नहीं पड़ेगा, ठीक है। जो मन कर रहा है सबसे पहले आप उठा के वो सब्जेक्ट पढ़ने लगो। एंड तो इस तरीके से ही आपको मतलब आप नोट्स प्रिपेयर करो, अगर आप वीडियोस वगैरह भी देख रहे हो so you need to prepare the notes, क्योंकि बिना उसके तो आप नहीं कर पाओगे ना, ठीक है। तो वीडियोस वगैरह देख के या बुक्स वगैरह पे आप हाईलाइट कर सकते हो। एंड मेक श्योर कि सिलेबस जो हो, जिस भी एग्ज़ाम का प्रिपरेशन आप कर रहे हो, वो आपके टेबल पे ज़रूर होना चाहिए, ज़रूरी है, क्योंकि अगर मान लीजिए टेबल पे आपका सिलेबस ही नहीं रहेगा तो उस अकॉर्डिंग आप नहीं कर पाओगे ना। तो सिलेबस आप टेबल पे रखो एंड देख लो कि कौन सा सेक्शन आप पहले कर रहे हो, ठीक है। और उसमें आप टिक कर सकते हो उस चीज़ों को कि जो चीज़ें आपकी कंप्लीट हो गई हैं, कौन सी चीज़ हो चुकी है, कौन सी चीज़ अभी कंटिन्यू चल रही है, जैसे मेरा फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊँ साइंस का तो heredity and evolution this is continued, मतलब अभी मैं चला रही हूँ इसको, अभी मैं पढ़ ही रही हूँ इसको, बट अभी मुझे और क्या-क्या चीज़ें करनी है तो वहाँ पे मैं मेंशन कर दूँगी। अगर ये टास्क आपका कंप्लीट हो जाता है, ये चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं, वेल एंड गुड, अदरवाइज़ तो ये चीज़ आपका पेंडिंग में चला जाएगा। तो जो भी पेंडिंग वर्क रहे आपका उसको आप एक दिन रख दो, ठीक है, या कल आप उसको कर सकते हो। तो चीज़ें आप डिसाइड करके चलेंगे तो आपको ज़्यादा सही रहेगा कोई भी चीज़ करने के लिए। सो इस तरीके से आप अपनी पढ़ाई को मतलब कैरी ऑन कर सकते हो कि जिससे आपको पता भी रहेगा कि आपकी कितनी चीज़ें कंप्लीट हो रही हैं और कौन सी चीज़ आपकी बची हुई है। तो इसी तरीके से पढ़ाई करना है and maintain your posture also, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सिलेबस हो गया, पी वाई क्यूज़ हो गए, है ना, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा रोल प्ले करती हैं। So make sure you need to carry the syllabus and ऐसे ही आपको भी पढ़ना है, कोशिश तो इस ऐसी ही रहनी चाहिए एंड स्टे मोटिवेटेड। और भी बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं तो हमें उन चीज़ों को कवर करते हुए चलना है और अपनी सारी की सारी सिलेबस को कंप्लीट करना है। सो, यहाँ।